तीन सौ पैंसठ सवाल जिनके जवाब आपको जगाएं। सवाल, सच्चे प्रेम को जानकर जीवन में खुशहाली कैसे लाएं? क्षमा की शक्ति से अपने रिश्तों में नई रोशनी कैसे लाएं? जाने अपने रिश्तों में मधुरता लाने का राज।
एक सेठ जी है, उसके घर को आग लग गई है। सेठानी बाहर गई हुई थी, घर को आग लगी हुई है और वो चिल्ला चिल्ला के बता रहा है लोगों को, जल्दी जाओ अंदर से तिजोरी लेकर आओ, जल्दी जाओ अंदर वो संदूक रखी है पलंग के नीचे, वो लेकर आओ। वो भी लेकर आते लोग, अरे जल्दी जाओ वहाँ वहाँ कागज़ पड़े हैं, चोपड़े पड़े हैं, बही खाते हैं, वो लेकर आओ। तो हर बार नौकर भाग रहे अंदर, कुछ लेकर आ रहे, अंदर जा रहे लेकर आ रहे। आग बढ़ते जा रही है, आग इतनी बढ़ गई। सेठ जी को जैसे कुछ याद आता है भगाता है, अरे जाओ। उसको याद आता है एक तोता भी मैंने पाला हुआ है, वो तो उधर ही टंगा हुआ है, जल्दी से बालकनी से लेकर आओ। फिर नौकर अंदर जाते हैं, तोते को भी लेकर आते। अंत में जब आग इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि अंदर कोई जा ही नहीं सकता, तब उसको याद आया कि मेरा बेटा कमरे में सोया हुआ है, उसका ख्याल ही नहीं आया। अब वो रो रहा है, चीख रहा है, सब बचा लिया, एक चीज़ नहीं बचा पाया। कौन सी चीज़ नहीं बचा पाया? जिसके लिए वो सारी चीज़ें थी, जिसके लिए वो सारी चीज़ें थी, उसको ही वो बचा नहीं पाया। वसीयत जिसके नाम करने वाला था, जिसके नाम पूरी वसीयत होने वाली थी, वही नहीं बचा जिसके लिए सब कर रहा था। तोते को भी उसने रट्टा लगवा के गाना सिखाया था, मेरा नाम करेगा रोशन, जग में मेरा राज दुलारा। तोता याद दिलाए ताकि बेटे की। अब क्या होगा, तोता याद दिलाएगा? तोते को तो हैबिट है, वो तो ये गीत गाएगा और उसका दुख बढ़ेगा। कैसी मूर्खता हो गई। जिस चीज़ को बचाना था, तो क्या बचाना है इंसान को? इंसान को जो चीज़ बचानी है उसके लिए जो शब्द है स्व अनुभव, जो समझ में नहीं आता।
स्व अनुभव जो इंसान को समझ में नहीं आता, वही चीज न जानकर इंसान पृथ्वी से जाता है। अब इस स्व अनुभव को जो समझ में नहीं आता है तो कौन सा शब्द समझा सकता है? वो शब्द है प्रेम। जो स्व अनुभव को समझा सकता है, सबसे नज़दीक जो है वह है प्रेम। और ये प्रेम के सिक्के के पीछे क्या लिखा हुआ है? क्षमा। प्रेम और क्षमा का सिक्का टॉस करना है। ये टॉस हुआ तो आप देखोगे हंड्रेड प्रतिशत क्षमा प्रेम को उजागर कर देगी। हंड्रेड प्रतिशत क्षमा। जैसे ही आप क्षमा मांगते हैं, कोई आपको कुछ बुरे शब्द बोल देता है और फिर आपको कहता है कृपया मुझे क्षमा करो, तुरंत कैसे आपको मरहम लग जाती है, उसी वक्त फीलिंग बदल जाती है। किसी ने लेटर में आपको दस गालियां लिखी है और आखिर में लिखा मैंने सिर्फ अपनी भड़ास निकाली, आप ऐसे नहीं हो, मुझे मालूम है, मुझे क्षमा करो। अब पूरा लेटर पढ़ते वक्त कैसे मन में विचार आ रहे थे, इसको तो नहीं छोड़ूंगा, मगर अंत पढ़ते ही ठंडा हो गया पर्सन। क्या हुआ? सामने वाले ने क्षमा मांगी। क्षमा कैसी शक्ति रखता है ये आपको अंदर मांगनी है, ताकि सामने वाले के अंदर जो अवचेतन मन है, सबकॉन्शियस माइंड है, वहां तक बात पहुंच जाए। जब आप अंदर क्षमा मांगते हो तो सामने वाले के अंतर मन में वो बात पहुंचती है, गाली भी दो तो भी। तो क्षमा मांगने के साथ जो लकीरें काम कर रही है आपके बीच में, वे मिटना शुरू हो जाती है और प्रेम उभर कर आता है। क्षमा की डेप्थ हर एक ने समझनी है जिन्होंने भी प्रेम का कानून समझना है। और लोग कहने के लिए तो कहते हैं अपने घर वालों को, दिन रात मेहनत कर रहे, किसके लिए कर रहे? तुम्हारे लिए तो कर रहे, तुम्हारे लिए तो कमा रहे हैं।
मगर ईमानदारी से हर एक ने मनन करना है। ग्रे पीरियड में लोग मनन करते हैं। ग्रे पीरियड कब होता है? जब पर्सन मर रहा होता है मृत्युशैया पर या तुरंत मृत्यु के साथ ग्रे पीरियड होता है, जिसमें उसको पूरा जीवन दिखाई देता है, पूरा जीवन दिखाई देता है कि मैंने क्या क्या किया और कहाँ कहाँ मुझे क्षमा मांगनी थी और कहाँ मैंने अहंकार में ये नहीं किया। उस वक्त तो लोग इतना साफ देख पाते हैं, क्या ये पहले ही देखा जा सकता है? देखा जा सकता है, जो हर इंसान देखता है। और तब समय कैसा होता है, तब वो ज़्यादा कुछ कर नहीं पाता, जो उपस्थित है उनसे क्षमा मांगता है, मगर कितनी सारी बातें वो कह नहीं पाता। तो प्रेम को समझने के लिए क्षमा को भी समझना है। चार पंक्तियां सुन लें और अपने साथ कौन सी पंक्ति खरी उतरती है आज की तारीख में पूछ लें। चार पंक्तियां क्या हैं? तो चार पंक्तियों में पहली पंक्ति क्या है? इंसान जो कहता है। आप में से कुछ लोग कहते होंगे या मानते होंगे। पहली पंक्ति है, मैं प्रेम करता हूँ क्योंकि मुझे प्रेम मिलता है। मैं प्रेम करता हूँ क्योंकि मुझे प्रेम मिलता है। दूसरी पंक्ति क्या है? मुझे प्रेम मिलता है क्योंकि मैं प्रेम करता हूँ। मुझे प्रेम मिलता है क्योंकि मैं प्रेम करता हूँ। फर्क क्या है दोनों पंक्तियों में? एक में मैं प्रेम करता हूँ क्योंकि मुझे प्रेम मिलता है, अगर प्रेम नहीं मिलता तो मैं प्रेम भी नहीं करता। मगर दूसरी पंक्ति क्या कहती है? मुझे प्रेम मिलता है क्योंकि मैं प्रेम करता हूँ। यहाँ रहस्य समझ में आ गया है कि प्रेम कैसी चीज़ है जो लेने से नहीं मिलती, देने से मिलती है। दूसरी पंक्ति में ये रहस्य क्लियर होता है। तीसरी पंक्ति क्या है? न मैं प्रेम करता हूं न प्रेम मिलता है, न मुझे प्रेम मिलता है न मैं प्रेम करता हूं। और चौथी पंक्ति क्या है? मैं तो प्रेम करता हूं मगर मुझे प्रेम नहीं मिलता।
तो ये चार पंक्तियां आप कहते होंगे या मानते होंगे। तो जिनके मन में पहली पंक्ति थी, ईमानदारी से वे हाथ ऊपर करेंगे। पहली पंक्ति थी, मैं प्रेम करता हूं क्योंकि प्रेम मिलता है। हाँ, तो लोग ईमानदारी से हाथ ऊपर कर पा रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है खुलकर, क्योंकि इस बात को वे ग्रहण करना चाहते हैं। छुपाकर हम प्रेम दर्शन नहीं कर पाएंगे, सच्चाई स्वयं को बतानी है। दूसरी पंक्ति जिनके लिए सत्य है कि मुझे प्रेम मिलता है क्योंकि मैं प्रेम करता हूँ, वे हाथ ऊपर करें। हाँ, अनेक लोग हैं, बहुत बढ़िया। तीसरी पंक्ति जो मानते आए हैं या महसूस करते हैं, न मुझे प्रेम मिलता है न मैं प्रेम करता हूँ, वे हाथ ऊपर करें। हाँ, कुछ लोग ये अनुभव भी लेते हैं जीवन में। और चौथी पंक्ति, मैं तो प्रेम करता हूँ मगर मुझे प्रेम नहीं मिलता, वे हाथ ऊपर करें। यस। तो तीसरे और चौथे जो लोग हैं, इनके लिए तो आज का संदेश आई ओपनर है। उनके लिए आज का संदेश आई ओपनर है, मगर बाकी सब भी एक कदम आगे बढ़ेंगे। जहां पर वे अटक गए हैं, जहां एक पुश मिलना चाहिए, उन्हें वह पुश मिलेगा, आज मिलेगा। तो उसके लिए चार पंक्तियां सुनी, पांचवी पंक्ति समझने के लिए चार पंक्तियां मिली आपको पांचवी समझने के लिए। और पांचवी समझने के लिए ये संदेश धीरे धीरे आत्मसात करते जाएं। इंसान नास्तिक सोचता है ईश्वर मुझसे प्रेम नहीं करता। कई लोगों के मन में ऐसे विचार पनपते हैं अपने जीवन की घटनाएं देखकर, ईश्वर मुझसे प्रेम नहीं करता। तो अगर वे अपने श्वास पर ध्यान दें तो उनको सबूत मिल जाएगा। ईश्वर लगातार सहला रहा है, पीठ सहला रहा है, सर सहला रहा है, प्रेम दे रहा है। श्वास बंद होने के बाद भी, मृत्यु उपरांत जीवन में भी प्रेम मिल रहा है, मगर प्रेम की कल्पना है। कल्पना ने प्रेम को मार डाला। इंसान चाहता है मुझे प्रेम मिले, मगर उसकी कल्पना में जो है उस कल्पना के अनुसार घोड़े पर एक राजकुमार, उसकी कल्पना के अनुसार एक अमीर शहजादी, उसकी कल्पना में कुछ है जो आएगा तो मेरा जीवन प्रेम से भर जाएगा। उन कल्पनाओं को हटाना है। आज का टॉपिक प्रेम है, तो कौन सा प्रेम? प्रेम बिन फ्रेम। प्रेम बिन फ्रेम। फ्रेम होता है ना फोटो के ऊपर, उसके ये प्रेम यानी ऐसा इसके अंदर बैठता है, मगर प्रेम फ्रेम में नहीं आता। प्रेम किसी फ्रेम में नहीं आता। प्रेम जानने के लिए हमें इस फ्रेम को हटाना पड़ेगा। और ये फ्रेम क्या है ये तो आज समझकर ही जाओ। इतना भी समझ लिया तो आपका जीवन बदल जाएगा। प्रेम बिन फ्रेम। हम प्रेम करना चाहते हैं, महसूस करना चाहते हैं और क्या सुनना चाहते हैं। कोई आपको कहता है I love ए, तो आपको उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, उससे मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। I love A, I love B, I love C, बोलते जाए पूरी A B C D Z तक बोल दो, खाली एक ही लेटर ऐसा आएगा जिसमें वो खुश होगा, मगर उसको ये मालूम ही नहीं ये जो यू आएगा उसका अर्थ है यूनिवर्सल। You है यूनिवर्सल, यूनिवर्स के लिए यूनिवर्सल प्रेम जो है, जो बेशर्त है, बिन फ्रेम, जिसमें शर्त नहीं है, कल्पना नहीं है, उस प्रेम की बात चल रही है। और ईश्वर प्रेम कर रहा है, मगर इंसान कैसे देखता है? वो तो पहले अपने माँ बाप पर भी डाउट करता है कि मेरे माँ बाप मुझसे यदि प्रेम करते हैं तो मुझे इंजेक्शन क्यों लगवाते हैं, वो भी तब जब मैं बीमार हूँ, कमज़ोर हूँ, मेरी बीमारी का फ़ायदा उठाते, इंजेक्शन लगवाते। तो उस वक्त आप जानते हैं बच्चे की बुद्धि कैसी होती है, बड़ा होकर तो समझ जाता है एक्चुअली में वो प्रेम था।
सच्चाई ये थी कि वो प्रेम था। तो ईश्वर प्रेम भी समझने के लिए एक समय लगता है, और हमारा प्रेम या हमें कोई प्रेम करता है उसे समझने के लिए भी एक समय लगता है। जिस चीज़ को आपको समझना है, नियम क्या है, उसके साथ बैठना पड़ेगा। नियम क्या कहता है, जिस चीज़ को आप समझना चाहते हो उसके साथ बैठो। प्रेम को समझना चाहते हो तो प्रेम के साथ बैठो। ईश्वर की लीला को समझना चाहते हो तो लीला में बैठो। तो इस विषय को गहराई तक समझ ले और पांचवी पंक्ति भी जान जाएं, वरना इंसान जो प्रेम कर रहा है वो कैसा प्रेम है, प्रेम में वो क्या चाहता है। वो चाहता है शरीर सुख, शरीर सुविधा, उसको वो प्रेम समझता है। इमोशनल ब्लैकमेल को प्रेम समझता है, इससे प्रेम मिलता है। शरीर सुख मिल रहा है यानी प्रेम मिल रहा है। तो इमोशनल ब्लैकमेल करके वो प्रेम प्राप्त करता है, तो उसको लगता है ये तरीका है प्रेम करने का। प्रेम क्या है इंसान के लिए? तुलना, ईर्ष्या, मोह। तो ये सब चीज़ें प्रेम नहीं है। शरीर सुख प्रेम नहीं है, शरीर सुविधा प्रेम नहीं है, मोह प्रेम नहीं है। हर पेरेंट को ये समझना है, क्योंकि कई बार मोह प्रेम लगने लगता है। मोह में हानि होती है बच्चों की, तेज लाभ नहीं होता। तो प्रेम क्या है, और प्रेम की समझ न होने की वजह से लोग इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे। जैसे एक कबीले की औरत चंदन की लकड़ी को चूल्हे में डालती है, चंदन की लकड़ी को चूल्हे में डालती है, तो वैसे ही लोगों ने प्रेम के चंदन को कैसे इस्तेमाल किया है। अज्ञान में प्रेम के चंदन का उपयोग शरीर सुख, शरीर सुविधा, मोह, इमोशनल ब्लैकमेलिंग, तुलना, ईर्ष्या, गलतफहमियां, ऐसा फ्रेम तैयार होते गया। ये पूरा फ्रेम टूटना चाहिए और एक इम्पॉर्टेंट बात उसमें जुड़नी चाहिए। तो वो समझने के लिए आप पांचवी पंक्ति भी समझ लो। पांचवी पंक्ति क्या है? I love everybody because I am nobody.
मैं सबसे प्रेम करता हूं because I am nobody. Nobody का अर्थ है नो बॉडी, क्योंकि मैं शरीर नहीं हूं, शरीर मेरा मित्र है। ये पांचवी पंक्ति, कौन यूनिवर्सल प्रेम के लिए कार्य करेगा? I love ए से लेकर जेड तक आपने दोहराया, मगर यू जिस चीज के लिए आया वहां अगर गलतफहमी हो गई तो इंसान तेज प्रेम को जान नहीं पाएगा। तो तेज प्रेम को समझना है, मूल चीज क्या है उसे बचाना है। और हमें मौका मिलता है अलग अलग रिश्तों के द्वारा, उनके द्वारा आपको दर्शन करने का मौका मिलता है। कैसी सुंदर चीज़ है जिसे जानने के लिए इतने मौके तैयार होते हैं, मगर इंसान को ये पता ही नहीं है। तो पृथ्वी पर जो मिला समय है वो गवा बैठता है।
Sirshree द्वारा दिया गया यह संदेश Tejgyan का केवल परिचय मात्र है, Tejgyan नहीं। Tejgyan Sirshree महा आसमानी परम ज्ञान शिविर में प्रदान करते हैं। इसका असली आनंद आप शिविर में भाग लेकर ले सकते हैं। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही अपने अभिप्राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारे Happy Thoughts Tejgyan और Sirshree Tejgyan Channel को आज ही सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट्स सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद।